दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं चार AC यानी एयर कंडीशनर बनाने वाली कंपनी के बारे में। जैसा कि हम सब जानते हैं कि AC हमें गर्मी से राहत देती है और दिन प्रतिदिन इसका डिमांड भी बढ़ता जा रहा है। Tata group की कंपनी voltas के अनुसार 2028 तक ये सेक्टर 10% annual growth rate के साथ 5 billion डॉलर का होने वाला है और जो कंपनी इस डिमांड को कैप्चर कर पा रही है उस कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ भी तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे में अगर आप इस सेक्टर में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको long term में अच्छा रिटर्न मिल सकता है। लेकिन अब बात करते हैं कि इस सेक्टर में कौन सी कंपनी अच्छा काम कर रही है और कौन सी कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है जिसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न मिल सके। तो चलिए बिना देरी किए हम आपको बताते हैं, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट एंड तक देखिएगा। दोस्तों, इंडिया में ऐसी मैन्युफैक्चरिंग में जो सबसे अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है उसमें चौथे नंबर पर है Epack durable private limited. Epack durable private limited India की दूसरी सबसे बड़ी AC डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। AC के अलावा ये कंपनी कई इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम जैसे इंडक्शन, मिक्सर ग्राइंडर और वाटर डिस्पेंसर भी बनाती है। दोस्तों, बात करें इस कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बारे में तो कंपनी का मार्केट कैपिटल 1690 करोड़ रुपए का है। अभी कंपनी का एक शेयर स्टॉक मार्केट में एक सौ छिहत्तर रुपए पर ट्रेड हो रहा है। स्टॉक का पीई रेशियो 53.4 है, आरओसीई 9.85 है, आरओई 10.6 है। बात करें कंपनी के प्रॉफिट लॉस के बारे में तो कंपनी का नेट प्रॉफिट पिछले तीन सालों में दो करोड़ से बढ़कर 31 करोड़ हो गया है। पिछले तीन साल में कंपनी का कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ 25% से बढ़ा है और इन्हीं तीन सालों में कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ भी एक सौ इक्यावन प्रतिशत से बढ़ा है। लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी पिछले तीन सालों में 12% है, जो काफ़ी कम है। एक साल के अंदर कंपनी ने अपने इन्वेस्टरों को माइनस दस परसेंट का रिटर्न दिया है। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है Amber enterprises limited. Amber enterprises 1956 से इनकॉर्पोरेटेड है और इंडिया के एयर कंडीशनर मार्केट में 23.5% के शेयर मार्केट शेयर के साथ इंडिया की तीसरी सबसे बड़ी कंपनी है। अभी कंपनी का एक शेयर स्टॉक मार्केट में तीन हज़ार छः सौ पचास रुपये पर ट्रेड हो रहा है। बात करें कंपनी के मार्केट कैपिटल के बारे में तो अंबर इंटरप्राइजेज का मार्केट कैपिटल बारह हज़ार दो सौ संतानवे करोड़ रुपए का है। स्टॉक का पीई रेशियो 80.57 है, आरओसीई 10.7 है, आरओई 8.75 है। बात करें कंपनी के प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट के बारे में तो कंपनी का नेट प्रॉफिट पिछले पाँच सालों से कॉन्स्टेंटली बढ़ा है। पिछले पाँच सालों में कंपनी का कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ 27% से बढ़ा है और इन्हीं पाँच सालों के अंदर कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ 21% से बढ़ा है। लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी पिछले पाँच सालों में 9% है, जो काफ़ी कम है। एक साल के अंदर कंपनी ने अपने इन्वेस्टर को 88% का रिटर्न दिया है। दोस्तों, दूसरे नंबर पर है blue star limited. Blue star India की दूसरी सबसे बड़ी AC manufacturing कंपनी है। ब्लू स्टार AC manufacturing के साथ साथ एयर प्यूरीफायर, वाटर प्यूरीफायर और कोल्ड स्टोरेज जैसी सर्विस प्रोवाइड कराती है। बात करें कंपनी के फाइनेंशियल के बारे में तो कंपनी का मार्केट कैपिटल सत्ताईस हज़ार दो सौ इक्कीस करोड़ रुपए के लगभग है।
अभी कंपनी का एक Share Market में तेरह सौ चौबीस रुपये पर ट्रेड हो रहा है। स्टॉक का पीई रेशियो 76 है, R O C E twenty four point four है, R O E twenty three point four है। बात करें कंपनी के प्रॉफिट लॉस के बारे में तो कंपनी का नेट प्रॉफिट पिछले पाँच सालों से कॉन्स्टेंटली बढ़ा है। पिछले तीन सालों में कंपनी का कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ चौदह प्रतिशत से बढ़ा है और इन्हीं तीन सालों में कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ चौबीस प्रतिशत से बढ़ा है। एक साल के अंदर कंपनी ने अपने इन्वेस्टरों को तिरासी परसेंट का रिटर्न दिया है। और दोस्तों इस लिस्ट में पहले नंबर पर voltas. आपको पता होगा voltas Tata group की एक कंपनी है। voltas इंडिया की टॉप AC Manufacturing और सेलिंग कंपनी है। voltas इंडिया के साथ साथ मिडिल ईस्ट और सिंगापुर में भी अपना बिजनेस ऑपरेट करती है। बात करें voltas इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में तो कंपनी का मार्केट कैपिटल पैंतीस हज़ार आठ सौ पाँच करोड़ रुपए के लगभग है, जो सबसे ज़्यादा है इस सेक्टर में। अभी कंपनी का एक शेयर की कीमत एक हज़ार बिरासी रुपये पर ट्रेड हो रहा है। स्टॉक का पीई रेशियो एक सौ अट्ठाईस है, R O C E nine point six seven है, आर ओ ई फोर पॉइंट टू का है। बात करें कंपनी का प्रॉफिट लॉस के बारे में तो कंपनी का नेट प्रॉफिट पिछले पाँच सालों से कॉन्स्टेंटली घटा है। पिछले पाँच सालों में कंपनी का कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ आठ प्रतिशत से बढ़ा है और इन्हीं पाँच सालों में कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ माइनस सोलह प्रतिशत से घटा है। एक साल में कंपनी ने अपने इन्वेस्टर को बीस परसेंट का रिटर्न दिया है, जो काफ़ी कम है। तो दोस्तों ये थी चार कंपनियां, Impact Durable, Amber Enterprises, Blue Star और voltas. मेरे हिसाब से अंबर इंटरप्राइजेस और ब्लू स्टार स्टॉक सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया है। voltas का मार्केट शेयर भले ही ज़्यादा है लेकिन मार्जिन, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही कम है। तो अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कूलिंग सेक्टर में आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है ब्लू स्टार और अंबर इंटरप्राइजेस। इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं अगर आपको अच्छा रिटर्न चाहिए तो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें।